ओके, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं बैंगलोर बिजनेस आइडियाज़ के बारे में। बैंगलोर में बिजनेस कैसे सेटअप हो जाता है। अगर आप गूगल भी करोगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर आप बोलोगे कि इंडिया में स्टार्टअप करना है तो कौन सा बेस्ट सिटी है, तो गूगल आपको रेफ़र करेगा बैंगलोर। ओके, ऐसा क्यों है? तो यही सब आज के वीडियो में सीखेंगे। ओके, और दूसरी चीज़ है, हम आपको बताना चाहते हैं कि जो भी बंदे नए हैं ये वीडियो चैनल पे, तो मैं उनके लिए बता दूं कि हम ऐसे बिज़नेस से रिलेटेड नए नए वीडियो पहले भी हम लोगों ने एक पहला सेगमेंट में हंड्रेड वीडियोस कमी आ, बना चुके हैं, आप उनको देख लीजिए और ये भी वीडियो फॉलो कर दीजिए, आपको एक बिज़नेस का आइडिया आ जाएगा कि कैसा है, क्या है, कितना खर्चा आता है, कितने खर्चों से आप शुरू करवात कर सकते हो। ओके, और क्यों ज़रूरी है। तो गाइज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबा के ये नेक्स्ट वाला ऑफ़र आपके लिए है। क्या है ऑफ़र? जो स्टूडेंट रहेंगे या जो भी house wife, senior citizen, job employee कहीं पे भी काम कर रहे होंगे या हैंडीकैप, तो उनके लिए फ्री बिजनेस कंसल्टेंस है। आप हमारा ये सर्विसेज ऑफ़र कर सकते हो। ये मेल आईडी पे मेल भेज के आपको सब्जेक्ट में न्यू सब्सक्राइबर करके लिखना है और जो भी इंफॉर्मेशन आपकी नॉर्मल है वो आ, उसमें मेंशन करके भेजना है। फिर हमारी टीम आपको कॉल बैक करेगी और आपको आपसे रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट है आपको बिजनेस के रिगार्डिंग ओके इन्फॉर्मेशन, तो वो प्रोवाइड कर देगी। ओके, नेक्स्ट बेनिफिट्स, तो ये बेनिफिट हम प्रोवाइड करते हैं। ओके, जो भी सर्विसेज अगर अगर चाहिए रहेगी तो उसके रिगार्डिंग भी आप हमें मेल कर सकते हो। रही बात आज की बेंगलोर सिटी के बारे में, देखो बेंगलोर ये सिटी कर्नाटका की कर्नाटका में आता है, राइट, ये कभी भी याद रखिए। और बहुत ही प्यारी सिटी है। मैं अगर फूड के रिलेटेड बताओगे, मतलब देखोगे तो ये मतलब यार साउथ इंडियन फूड किसको पसंद नहीं आता, ऐसी चीज़ है। ओके, तो बहुत ही फ़ायदेमंद सिटी है, कम रेट में आपको अफोर्डेबल रेट में कोवर्किंग स्पेस भी मिल जाते हैं, रहने खाने का भी बंदोबस्त अच्छे से हो जाता है। ओके, और तीसरी चीज़ है कि अभी की इसमें अगर IT, okay, जिसको सिलिकॉन वैली बोलते हैं, ये सब इंडस्ट्री बेंगलोर में, अगर उससे रिलेटेड आपका कोई बिजनेस रहेगा तो आप बेंगलोर को चूज़ कर सकते हो। ओके, बहुत ही फ़ायदेमंद रहोगे आपके लिए, क्योंकि नियर बाय रिलेटेड जो भी टेक के बिजनेस रहते हैं वो सब इजीली एक्सेसिबल है, या टेक को बिजनेस के लिए जो भी सर्विसेज लगते हैं वो चीज़ें आप ये सिटी में सॉरी कर सकते हो। ओके, ऐसा ये ओके टूरिज्म डेस्टिनेशन भी है, आपको यहाँ पे अच्छी खासी फेमस डेस्टिनेशन भी देखने के लिए मिल जाएंगी। ओके, बहुत ही ठंडा सिटी है, मतलब अगर क्लाइमेट के हिसाब से देखोगे तो बहुत ही कोल्ड है, मतलब बहुत कोल्ड नहीं बट हाँ कोल्ड है, नॉर्मल कोल्ड है। ओके, ये सब चीज़ों में नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में देखो तो देखोगे तो यहाँ पे माइन है और बहुत सारी अदर एक्टिविटीज़ भी है। ओके, जिनको भी ये बिज़नेस करना मतलब यहाँ पे करना रहेगा तो ओके। और पॉपुलेशन के हिसाब से देखोगे तो ये इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट सिटी है। मतलब इसका पॉपुलेशन अराउंड 2011 में 8 मिलियन था, ओके, 8 मिलियन था। तो अभी के हिसाब अभी टेन दस साल पूरे हो चुके, तो आप देखो सोचोगे कि कितना आगे डेवलप हो चुका है ये सब चीज़ों में, ओके। अभी देखते हैं कॉस्ट कितना आता है अगर ये बिज़नेस यहाँ पे करना रहेगा तो। तो ऑलमोस्ट देखो कोवर्किंग स्पेस यहाँ पे इजीली एक्सेसिबल है, तो आपको वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, हाँ वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में इजीली एक्सेसिबल मिल जाएगा, ओके। और यहाँ पे और दूसरी चीज़ रहने का, तो रहने के लिए देखो आप अगर ये बेंगलोर में कामनहल्ली ये साइड चले जाओगे या फिर आप मेन टाउन से थोड़ा बाहर ओके निकलोगे तो आपको अंदाजन यहाँ पे सेवन थाउजेंड ओके सेवन थाउजेंड से लेके आपको रहने के लिए भी जगह मिल जाएगी, शेयरिंग रूम्स में बता रहा हूँ, ओके, वो चीज़ के लिए वो भी मिल जाएगी। अगर आपको खुद का रूम लेना है तो ये कमनहल्ली या ये ये साइड थोड़ा कम रेट है, ओके। और एक्सेस के लिए यहाँ पे बसेस अवेलेबल है, वो आप एसी बसेस भी ट्राई कर सकते हो, आप नॉर्मल बसेस भी ट्राई कर सकते हो। ये दोनों चीज़ें यहाँ पे इजीली एक्सेसिबल है मोस्टली बसेस, ओके। और लोग काफ़ी फ्रेंडली है, ओके, लोग फ्रेंडली है, अच्छे से बात करते, ये सब कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे, ओके, ये हो जाएगा। और अगर बेंगलोर में स्पेशली देखोगे तो यंग पॉपुलेशन भी आ, मतलब जो अलग-अलग स्टेट से आए हुए बंदे हैं टेक के रिलेटेड, ओके, ये सब है जिनको डिस्को पब ये सब कुछ चीज़ें चाहिए। तो मैं मुंबई के बाद अगर सजेस्ट करूँगा, वैसे मुंबई में इतना नहीं है, मतलब है बट वो डिस्को पब वाला फील अगर आपको ज़्यादा चाहिए रहेगा तो बेंगलोर में मिल जाएगा या फिर पूना में भी है, ओके, वो सब चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हैं, ओके, मतलब टाइम पास भी आपके लिए अवेलेबल है काम करने के बाद, ओके। बिज़नेस आइडियाज़ के लिए आप यहाँ पे कोई भी बिज़नेस रन कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एक पर्टिकुलरली बिज़नेस वही करो। बट हाँ, मैं मैंने जैसे बताया कि स्टार्टअप के लिए बहुत है, तो आप शेयरिंग रूम हो गए या शेयरिंग ऑफिसेस हो गए या उससे रिलेटेड सर्विसेज हो गए, तो ये सब कुछ चल जाता है। और अगर आप देखोगे ना कई कबार तो एक एरिया में दस-दस होटल रहेंगे, लेकिन वो सब चलता है वहाँ पे, ओके। ऑफिस मतलब सब होटल अच्छे से मतलब रेस्टोरेंट चल जाता है, रनिंग हो जाता है, कोई ऐसा बंद वाला सिस्टम नहीं है मोस्टली। अगर आप मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहता हूँ उडुपी रेस्टोरेंट के बारे में, मैं स्पेशली पसंद करता हूँ उस रेस्टोरेंट के बारे में, बहुत ही कम प्राइस में आपको खाना मिल जाता है और बहुत ही हेल्दी खाना मिलता है। जहाँ पे मैंने खाया अभी वहाँ पे तो मिलता है। आपको कैसा लगता है आप भी कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के भेजिए। ओके, ये सब है। और रही बात मतलब ऑलमोस्ट ये मैं बोलूँ कि जो टॉप मेन लेवल की कंट्रीज सिटीज़ आती है उसमें से ये बहुत कम प्राइस में यहाँ पे बिज़नेस आप स्टार्टअप कर सकते हो। ओके, मतलब अराउंड कंपनी रजिस्ट्रेशन का तो वही मैंने जैसे बता दिया लास्ट वाले वीडियो में आपको कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और सब लाइसेंस ट्वेंटी के अंदर मिल जाएंगे। ओके, मतलब बेस्ट कोई अगर कम में बनाता हो रहेगा तो आप कभी भी <laughs> याद रखिए वो फंसाने का टेक्निक भी हो सकता है। ओके, मतलब कम प्राइस बता दो और फिर ये हो जाए, तो कभी भी ये याद रखिए क्योंकि ऑलमोस्ट पंद्रह के अंदर कंपनी रजिस्ट्रेशन हो जाते। फिर अदर टेक्निक जैसे कि आपका टैन नंबर हो गया, जीएसटी नंबर हो गया, ये सब चीज़ें पकड़ के मैक्स टू मैक्स ट्वेंटी तक जाता है। और बाकी के भी रिलेटेड उसके डॉक्यूमेंट्स रहते हैं, जैसे किसी को शेयर सर्टिफिकेट चाहिए या एग्रीमेंट चाहिए, लीगल डॉक्यूमेंट चाहिए, सब कुछ, तो वो पूरा सेट अलग अलग रह जाता है। ओके, तो ये कभी भी याद रखें। वैसे प्राइवेट लिमिटेड ये कंपनी रजिस्टर करना यहाँ पे बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। ओके, हाँ, लोग पार्टनरशिप करते, पार्टनरशिप कंपनी जैसे एलएलपी, बट मैं चाहूँगा कि एलएलपी में मत जाओ क्योंकि आ, वो सब चीज़ों में आपका जो एडवांटेज है आगे बढ़ के बाकी सब फंड ये सब लेने के, ये आप एलएलपी में नहीं ले सकते हो, ये आप प्राइवेट लिमिटेड में इजीली एक्सेस कर सकते हो। ओके, मतलब फॉरेन का फंड रहेगा या जो भी रिलेटेड ऐसे। ओके, और उसके एडवांटेज भी रहते हैं। ओके, ये सब चीज़ें उसके रिगार्डिंग भी हम कंपनी के बारे में भी एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, बस हमने अभी तक पोस्ट नहीं क्यों किया, हम जस्ट वेट कर रहे थोड़ा क्राउड पड़े तो पोस्ट करें। ओके, क्योंकि पहले ही कर देंगे तो फिर पास्ट हो जाएगा वो सब चीज़ें उससे। तो ऐसा सब है, बहुत ही अच्छी सिटी है। नियर बाय इसके आपको चेन्नई एक्सेसिबल है, फिर गोवा ये साइड एक्सेसिबल है, महाराष्ट्र एक्सेसिबल है, मतलब ये पूरा बहुत ही अच्छा सिटीज़ है। कर्नाटका कर्नाटका में बेंगलोर से आप मैसूर एक्सेस कर सकते हो, मैंगलोर एक्सेस कर सकते हो। ओके, ये सब चीज़ें से। ओके, तो बहुत ही डेवलप है, डेवलपमेंट आगे जा रही है ये सब सिटी है। मतलब ऐसा नहीं बोलूँगा कि मुंबई से आगे है, बट हाँ बोल सकता हूँ कि एक एज ए कॉम्पिटिटिव मुंबई का एक अलग रुतबा है, बेंगलोर का ही अलग है। मैं उनका दोनों का कंपैरिजन नहीं करना चाहता, बट पॉपुलेशन के हिसाब से देखोगे तो मुंबई बेस्ट है। ओके, अगर ये बाकी के मतलब थोड़ी शांति चाहिए ना तो आप बेंगलोर सजेस्ट करो। ओके, ऐसा वाला फील है वहाँ पे। हाँ, तो और आज का क्वेश्चन है वही कि अगर इस वीडियो में मैंने कोई बेंगलोर की स्पेशल चीज़ें मैंने छोड़ी रहेंगी जो बिज़नेस करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए और बता दीजिए या मेल भी कर सकते हो। आपको अगर लग रहा होगा कि नहीं ये बेंगलोर के बारे में बताना चाहिए था, ये जो भी है, तो हम नेक्स्ट टाइम वो कवर भी कर लेंगे। लेकिन गाइज़ हमने बस यहाँ पे यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी बंदे यहाँ पे आते हैं या आना चाहते हैं वो कितना अमाउंट प्रिपेयर करके कहाँ पे जा सकते हैं, ओके, और जो ऑलरेडी है वो क्या कर सकते हैं। मतलब कभी कभार कैसा हम लोग को पता नहीं रहता कि बिज़नेस स्टार्टअप करने रजिस्ट्रेशन करने के लिए कितना पैसा लगता है, या हमने कभी सर्च भी नहीं किया रहता। तो उसके रिगार्डिंग हम एक नॉर्मल आइडिया बता रहा हूँ कि आप यहाँ पे दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर को कंपेरिजन मतलब करोगे तीनों में, तो उसमें आप बेंगलोर में इजी एक्सेस कर सकते हो कम से कम पैसों में। ये हमारा खुद का एक पॉइंट ऑफ व्यू है, ओके। इससे मैं ये नहीं बोल सकता कि सभी सहमत होंगे ही, ओके, ऐसा है तो वो चीज़ है। हाँ, लेकिन क्राउड के हिसाब से देखोगे तो मुंबई है, और अगर क्या बोलते हैं अदर गवर्नमेंट या बड़े कोई आप मतलब आप डायरेक्टली कनेक्टेड हो बड़े बड़े कोई कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से या जो भी है, और आपको मतलब पॉलिटिशियन को मिलना रहता है या बाकी सब एक्सेसिबल करना है, तो फिर दिल्ली दिल्ली बेस्ट है, ओके, ये सब चीज़ें। तो तीन अलग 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 हाँ, तीनों की भी अलग अलग क्वालिटीज़ है, तीनों में अलग अलग फूड्स भी मिल जाते हैं, ऐसे ऐसे भी चीज़ है, ओके। इसमें एक तो चीज़ कमेंट बॉक्स में आप लिखा सकते हो, और दूसरी चीज़ एक कंपटीशन आपके लिए है, वह है सेल्फी कंपटीशन। इससे रिलेटेड जो भी आपको बेंगलोर के बारे में जो चीज़ें अच्छी अच्छी दिखानी है, ओके, वो आप अपने बैग में रख के उसको सेल्फी खींच के आपको पोस्ट करना है, ओके, हैशटैग करके अपने प्रोफाइल पे। तो उसमें जो भी थाउजेंड से रिलेटेड बीच में एक सिलेक्टेड हो जाएगा, उसको फ्री में हमारी कोई भी सर्विसेज एक्सेस करने के लिए मिल जाएगा ये सब चीज़ों में, ओके, और उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी ये सब चीज़ों के बारे में। देखो तो गाइस समझ पकड़ के चलिए कि कोई भी यहाँ पे बिज़नेस करना रहेगा तो ऑलमोस्ट आपको एक अंदाज़न रफली मेजर थ्री सिटीज़ में अभी अब तक हमने देखा है कि फिफ्टी थाउजेंड के अंदर आ, कम से कम आ, पैसों में रजिस्ट्रेशन करने वाली सिटीज़ बेंगलोर आ जाती है, ओके। वैसे मुंबई भी है उसमें लिस्ट पे, बट मुंबई एरियाज़ में रहना है ना वो बहुत कॉस्टली है, ओके, मेन चीज़। बाकी बिजनेस रजिस्ट्रेशन सस्ते में हो जाएगा, लेकिन रहने के बारे में अगर तीनों कॉम्पिटिटिव मैं करता हूँ, दिल्ली, मुंबई और ये बेंगलोर, तो मुंबई बहुत एक्सपेंसिव है, ओके। मुंबई के बाद आ, हम चाहेंगे दिल्ली भी आ सकते, बेंगलोर भी आ सकती, ओके, बोल नहीं सकते, ऐसा सब सब चीज़ें हैं, ओके। तो ये सब था।
और कुछ भी रहेंगे आपके रिक्वायरमेंट, ओके, तो आप मेल कर सकते हो। फिर ये जैसे लिखा हुआ है उसके हिसाब से आपको बैक मिल जाएगा, बैकअप मिल जाएगा, हमारी टीम कॉल बैक कर देंगे। कोई सर्विसेज चाहिए रहेगा तो कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से काम भी हो जाएगा आपका, ओके। और हमारे सर्विसेज का लाभ लीजिए अगर रिक्वायरमेंट रहेगा तो। और याद रखिए, मेरा देश महान, सबसे प्रामाणिक करके मतलब ऑनेस्टली मिलते रहिए, ओके, प्यार बांटते रहिए और बिजनेस को आगे बढ़ाते रहिए। ऑफ़र वही जो भी आपको फुल स्टार्टअप हंड्रेड परसेंट करवाना रहेगा तो उसमें टेन परसेंट है। इसमें क्या रहता है, गारंटी रहती है हमारी। तो ये सर्विसेज के बारे में भी जान सकते हो। अभी तक जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा, लाइक नहीं किया रहेगा या बेल आइकन को नहीं दबा रहेगा तो दबा दीजिए। Okay guys, and thank you so much and take care.